जमीन पर पड़ा ये शक्स पाकिस्तानी सेना का जवान बता जा रहा है जिसे टीटीपी के लड़ाकों ने पकड़ लिया है दावा क्या जा रहा है कि ये सैनिक पक्तून एरिया में चला गया था जिसके बाद TTP के लड़ाकों ने इसे धर्द बोचा पकड़ने के बाद पाकिस्तानी सैनिक के हाथ पैर बांध दिये गए वीडियो में पाकिस्तानी सैनिक के साथ दो लोग और आपको नज़रा रहे होंगे एक के हाथ में चाकू है जिन जबकि दूसरा पीछे खड़ा है वीडियो को देखकर आप समझ गए होंगे कि पकड़ा गया शक्स पाकिस्तानी सेना का जवान देट्यों की बात्चित से पता चल रहा है और वो डरा हुआ है बहराल ये वीडियो कब का है और इसके बाद क्या हुआ इसकी कोई सटीक जानकारी तो नहीं है पर बताया जा रहा है कि टीटीपी के आतंक्यों ने सैनी को माड डाला है इस वक्त टीटीपी पूरे पाकिस्तान के लिए सिद्दत बना हुआ है हाले में टीटीपी के आतंक्यों ने पिशावर के मस्जिद में आतंगाती हमला कर दिया इसमें 90 से जादा लोग की जान जा चुकी है और 200 से जादा लोग घायल है पाकिस्तानी सेना इस वक्त BLA और टीटीपी जैसे दो आतंकी संगठनों से लड़ रही है टीटीपी का दावा है कि उसने 2022 में पाकिस्तानी सेना पर 366 हमले किये जिसमें 446 पाकिस्तानी सेनिक मारे गए वहीं BLA का दावा है कि उसने 767 हमले किये जिसमें 804 पाकिस्तानी सेनिक मारे गए हलाकि पाकिस्तानी सेना इन आकड़ों को छिपाती रही है और मारे गए अपने सैन्गों की संख्या के बारे में चुप रहती है लेकिन हकिकत ये है कि पाकिस्तान का नक्षा बहुत जल्द बदल सकता है पाकिस्तान के दो राज खैबर पक्तुनवा और बलोचिस्तान में उग्रवाद बढ़ रहा है बलोचिस्तान अगर आजादी की मांग कर रहा है तो खैबर पक्तुनवा के पश्टून सिर्फ पाकिस्तान पर कबजा करना चाहते हैं ऐसे में इस वक्त पाकिस्तान के सामने कई मोर्चों पर जंग है जंग है वहां की भुखमरी वहां की बढ़ती महंगाई से और दो तरफ दो बड़े संगठनों से एक तरफ टीटीपी एक तरफ बीले बुरो रिपोर्ट भारत तक बढ़ तकार्द जाम्न की घाद